दोस्तों नमस्कार जैसर कृष्णा जैसरी राधे दोस्तों आज हम बात करेंगे मकर लगन वालों की मकर लगन की अगर कुंडली है आपकी आपके लिए आपका भविष्चे 2021 का क्या कहता है आपके लिए 2021 क्या कहता है आपका 2021 कैसा जाएगा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आपके सिक्षा, स्वास्त, करियर, ब्यापार, रोजगार, इत्यादी के बारे में बात करेंगे आपकी लव लाइफ, आपकी मेरेड लाइफ के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों सबसे पहले आपको बताएं कि आखिर मकर लगन आपका है ये आप कैसे जान सकते हैं क्योंकि कुछ लोग मकर रासी समझ करके ही रासी फल देखने आ गए हूँ तो आपको बता दें कि ये रासी फल जो है वो लगन के अधार पर है चंद रासी यानि मून साइन के अधार पर नहीं है आम तोर पर जो रासी फल मैं देता हूँ वो सब मून साइन यानि चंद रासी के अधार पर होते हैं लेकिन यहे एक मात्र वारा वीडियो ऐसे होते हैं जिनमें मैं लगन के अधार पर बताता हूँ पूरे साल का भविश्य तो आईए जानते हैं कि आपका मकर लगन है आप कैसे पता कर पाएंगे बैसे तो अधिकतर लोगों को पता होगा गर आप जानते हैं लगन के बारे में तो ठीक है जिनने पता नहीं उनके लिए बता दें आप अपनी लगन कुंडली खोलेंगे किसी भी software में या application इत्यादी में बनाएंगे या आपकी कुंडली बनी हुई है तो उसमें देखेंगे लगन चक्र जहां होगा तो उस लगन कुंडली में लगन चक्र में आप देखेंगे कि आपका जो बारा खाने जो होते हैं बारा भाव जो होते है सुरुवाती जो पहले खाने में दस नंबर लिखा होगा आपका लगन मकर बनता है मकर रासी यानि मकर लगन और इस मकर लगन का कहता है 2020 का भविस्य आई ये जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं सिक्षा की तो सिक्षा की स्थितियां कुछ ज्यादा बहतर तो नहीं रहेंगी कुछ creative कर सकते हैं लेकिन इसमें आपको देखा जाए तो कोई course इत्यादी या ज्वाइन करें या खास करके यहाँ पर आपको मैं कहूंगा कि आप पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान ना दे करके किसी और चीज में creative चीज में ज्यादा ध्यान दे दे देंगे इस बज कई बार ऐसा देखा जाता है कि tuition fees जमा कर दी या जा रही है लेकिन उसमें कुछ सीख नहीं रहे हैं जैसे कि जिम इत्यादी की फीज आप दे देते हैं लेकिन आप कहीं भी बर्काउट करने जाते ही नहीं कभी भी नहीं जाते हैं पूरी फीज असी बेश्ट जाती है तो अगर हम स्वास्त की बात करें तो स्वास्त की जिस्तेतिया काफी बहतर रहेंगी स्वास्त में कोई business problem नहीं होगी BP इत्यादी की problem या सुगर इत्यादी की problem आपको चल रही है तो उससे थोड़ी आपको साब्धानी बरतने के आवसकता है और चीजों को समभाल के चलने के साब धानी भरे जीवन को जीने की आवसकता है दोस्तों अगर हम बात करते हैं आपकी लब लाइफ की तो लब लाइफ की स्थितिया काफी बहतर होंगी परेडाम काफी बहतर आएंगे उससे भी जादा आपको कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो आपको बहुत जादा बिस्वास करेंगे सच्चा प्यार करेंगे सच्चे प्यार की तलास अगर कर रहें तो काफी बहतर रहेगा लेकिन जो रिलेशन आपका चला आ रहा है बीते समय से कुछ रिस्ते खराब चल रहे हैं तो इसमें चीजों में सुधार होता हुआ नहीं दिखेगा डाइबोस इत्यादी की प्रॉब्लम से भी आप जूज सकते हैं या ये कहें कि पुराने रिस्ते खराब हो सकते हैं खास करके अगस्त का महीना ऐसा रहेगा जिसमें फिजिकल रिलेशन आपके मेरेड लाइफ में क महीने और बाकी स्तितियों में बाकी महीनों में ज्यादा इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर हम बात करते हैं, आपको competition इत्यादी का बहुत ज़्यादा सौक रहेगा और competition बहुत ज़्यादा करेंगे, ronisen बहुत जादा करेंगे, इंटर्वी इत्यादी में सफलता प्राप्त करेंगे, आस्चर जनक अचानक से किसी चीज में सफलता मिल जाए, ऐसे इस्तितियां भी आपके लिए बन सकती हैं उसके साथ साथ दोस्तों आपके लिए इस्तितियां तो ये भी कहती हैं कि कुछ महीनों में जैसा खास करके जून के महीने में अक्टूवर के महीने में आपको अचानक से किसी चीज में सफलता प्राफ्त हो जाए जिससे कि आपका परिवारिक हर आल्लास बढ़ जाए और आपके लोग आप से परिजन आप से बहुत जादा दिलचस्पी रखने लगें आम टोर पर देखा जाता है मखर लगन के जो लोग होते हैं मखर लगने बालों को जängerदा घूमना फिरना या खास करके ज़्यादत तर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फ्रेंड नहीं होते हैं इनके जो दोस्ती होते हैं वो limited होती है कम दोस्त रखते हैं क्योंकि इन्हें रिस्ते ज़्यादा बनाना नहीं आता है क्योंकि ये चीजों को बहुत अच्छी तरीके से चलाते नहीं है ये कहें कि इनके अकेला पन इन्हें बहुत ज्यादा अच्छा लगता है एकांत बास इनके लिए इनका एक रूल होता है एकांत बासा जगडाना जहासा वो इस्तिती रहती है और एक इस्तिती यह भी होती है कि मकर लगने वाले लोग मुपर बोलते हैं लोगों की जबी तो मंगल यहाँ पर उच्चका होता है मकर रासी में क्योंकि यहाँ पर खास करके लोग मुफट हो जाते हैं मकर लगने के लोग थोड़े चीजों को समझ के लॉजिक के आधार पर समझते हैं इन इस्तितियों में मकर लगने बालों आपको ये विसेज ध्यान रखना है कि आपकी बहस इत्यादी अगर किसी से हो तो साइड हो जाना है बहस नहीं करना है लेकिन कई लोग मैं देखता हूँ कि मकर लगने के ही लोग हैं और मैं खुद भी मकर लगने का हूँ तो इसलिए खास करके देखा जाए यहां पर ऐसी स्तितियां बन जाती हैं मकर लगने बालों के लिए 2021 में कि बहस इत्यादी लोगों से ज़्यादा हो सकती है और बहस इत्यादी करेंगे तो समय की बरवादी होगी और कुछ नहीं बहस इत्यादी करने से बचें और आगे बढ़ें उसके लिए आपको खास करके गड़ेश जी की आराधना करनी चाहिए अगर हम बात करते हैं खास करके ब्यापारियों की तो पार्टनाशिप के ब्यापार में भी काफी लाब है और आप अगर अपना खुद का बिजनिस करते हैं तो उसमें भी आपको काफी लाब मिलेगा होटल से संबंदित बिजनिस करते हैं अथवा ज्वैलर इत्यादी हैं और खास करके अगर बिजनिस मार्केटिंग का काम करते हैं तो आपके लिए काफी बहतर परिडाम ये वर्स लेकर आएगा उसके साथ साथ जौब इत्यादी प्राप्त हो सकती है प्राइवेट सेक्टर की स्थितियां जाद अच्छी नहीं रहेंगी क्योंकि आपको बात्य सेहन करने की सकती बिलकुल नहीं मिलेगी इस भर्स में किसी की बात्य सेहन नहीं होगी और मकड लगने वाले कुछ सेल्फ रिस्पेक्टिर ज़्यादा होते हैं ज़्यादा उन्हें साहीमानी होते हैं तो स्वाहिमान को ठेस पहुँचे बार-बार ऐसी स्थिती बन सकती है, इस बज़े से प्राइवेट सेक्टर वाले लोगों को ज़्यादा परेशानी हो सकती है गौर्मेंट जॉब की तयारी कर रहे हैं, अधिकारी बनना चाते हैं, सिविल सर्विसिस की तयारी कर रहे हैं, सिविल सिवा देना चाते हैं, उसमें काफी अच्छे परेडाम, इंटर्वी में सफलता इत्यादी प्राप्त कर सकते हैं बिदेश यात्रा की योग बनेंगे और बिदेश से सम्मंदित कार्य अगर अटके हुए थे तो वो 2021 में सॉल्ब हो जाएंगे बिदेश में रहना चाते हैं बिदेश में सेटल होना चाते हैं काफी अच्छी संभावना है 2021 लेकर आएगा दोस्तों यह था आपके लिए मकर लगने वालों के लिए पूरा 2021 का भविश्य फल अगर आपको वीडियो पसंद आएए तो वीडियो को लाइक करें और अपनी दोस्तों के साथ सेयर करें चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन प्रेस करें बहुत बहुत धन्ने बाद दोस्तों नमस्ता